हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप काफ़ी अच्छे होंगे। आप स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं ये घटना चक्र bpsc पूर्वावलोकन सामान्य अध्ययन की ये बुक आई हुई है और ये बिल्कुल नई वाली बुक है। इसके अंदर जो है वर्ष 2023 के न्यू अपडेट के साथ ये बुक आई है और इसके अंदर जो है उन्नीस से लेकर 2022 तक यानी अड़तीसवीं bpsc से लेकर सड़सठवीं bpsc तक के पेपर को इसके अंदर इंक्लूड किया गया है और ये पेपर जो है बिल्कुल सब्जेक्ट वाइज इसके अंदर इंक्लूड किया गया है। आप स्क्रीन के ऊपर आप अपने देख सकते हैं ये पूरा पेपर जो है ये सब्जेक्ट वाइज है और इसके अंदर जो है ये इतिहास यानी इतिहास का जो है प्राचीन भारत का इतिहास, मध्यकालीन भारत का इतिहास और आधुनिक भारत का इतिहास, इसका वीडियो जो है मैं फास्ट रिवीजन मोड में बनाकर अपने चैनल के ऊपर अपलोड कर रखा हूं। अगर आपने इन वीडियो को अब तक नहीं देखा है तो प्लीज़ आप इन वीडियो को देखिए और वीडियो को अंत तक देखा कीजिएगा और एक लाइक का बटन जरूर दबाइएगा, क्योंकि ये सारा वीडियो जो है, ये सारा टॉपिक जो है आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी जो मैं आपके साथ डिस्कशन करने जा रहा हूं वो है भारतीय राज्य व्यवस्था और ये वीडियो जो होगा भारतीय राज्य व्यवस्था का, ये भी जो होगा फास्ट रिवीजन मोड में मैं इसका वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि बच्चों का डिमांड है कि सर फास्ट रिवीजन मोड में वीडियो बना दीजिए। जो हमें रिवीजन करने में चार से पाँच घंटे का जो समय लग जाता है, ये समय हमारा बच जाएगा, तो इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ फास्ट रिवीजन मोड में। इसके अंदर, अंदर सिर्फ आंसर एंड क्वेश्चंस होंगे। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ देखिए आप इसको। ये वीडियो जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल भी है। तो चलिए बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या फिर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा, ताकि मैं जो भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूं अपने चैनल के ऊपर वो उसका इन्फॉर्मेशन जो है तुरंत आप तक पहुंच जाए। तो चलिए बिना समय गवाए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये भारतीय राज्य व्यवस्था यानी Polity यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और ये Polity का पहला क्वेश्चन है, कह रहा है संविधान को 26 जनवरी के दिन लागू करने का निर्णय इसीलिए किया गया क्योंकि ये कांग्रेस ने इस तिथि को 1930 में स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया गया था। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि भारतीय संविधान में शामिल है, तो भारतीय संविधान में तीन सौ पंचानवे आर्टिकल यानी अनुच्छेद 22 भाग और 12 सूचियां जो है ये शामिल है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि भारतीय संविधान में है, तो भारतीय संविधान में 400 से अधिक आर्टिकल है यानी अनुच्छेद है। यहाँ पे कह रहा है कि संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची का मिलान करना है, तो अगर इसके हिसाब से अगर हम लोग मिलान करते हैं तो संघ सूची जो है, संघ सूची के अंदर जो है आपको 97 है, ये बिल्कुल सही है, इसके आंसर हो जाएंगे सी। और राज्य सूची के अंदर जो है 66 है और ये समवर्ती सूची के अंदर जो है सैंतालीस प्रविष्टियां हैं, तो इसके हो जाएंगे सी आंसर हो जाएंगे इसके, सॉरी बी, बी इसके आंसर हो जाएंगे, ए सी बी, ये बी इसके आंसर हो जाएंगे। देखिए इसके अंदर जो है कुछ चेंज हो चुका है, तो ये जब मैं इसका डिटेल कराऊंगा फिर मैं आपके साथ इसका डिस्कशन करूंगा। तो अभी के लिए अगला क्वेश्चन के तरफ हम लोग ध्यान देते हैं। कह रहा है कि निम्न शब्दों पर विचार करें और आ, सही शब्दों को विचारानुज अनुसार क्रम दीजिए। तो देखिए यहाँ पे समाजवादी है, सार्वभौमिक है, प्रजातांत्रिक है और धर्मनिरपेक्ष है। तो सबसे पहले आता है सार्वभौमिक। जब हमारा वो प्रस्तावना आता है, प्रस्तावना के अंदर जो है सार्वभौमिक आता है सबसे पहले, तो सार्वभौमिक है। इसके बाद समाजवादी आता है, इसके बाद धर्मनिरपेक्ष आता है, इसके बाद प्रजातांत्रिक आता है, तो इसके हो जाएंगे ए। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी शब्द किस संशोधन के तहत जोड़ा गया था? तो ये बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 के तहत जोड़ा गया था। अगला क्वेश्चन है, एक नया राज्य बनाने में संवैधानिक संशोधन के लिए कैसा बहुमत चाहिए? तो एक नया राज्य बनाने के लिए साधारण बहुमत की जरूरत होती है। अगला क्वेश्चन है, उन मौलिक अधिकारों का चयन करें जो भारतीय नागरिकों को प्राप्त हैं परंतु गैर नागरिकों को नहीं। तो ये जो है ये एक और तीन हो जाएगा इसका आंसर। भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और अल्पसंख्यकों का अधिकार जो है ये भारतीय नागरिकों को प्राप्त है और जो गैर नागरिक हैं, जो गैर भारतीय हैं, उनको प्राप्त नहीं है। एक और तीन। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि उच्चतम न्यायालय की व्यवस्था के अनुसार निजी भवनों के ऊपर झंडा, राष्ट्रीय झंडे को फहराना डॉट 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 के तहत हर नागरिक का मौलिक अधिकार है। तो ये जो है संविधान के आर्टिकल उन्नीस एक के ए के तहत राष्ट्रीय झंडा फहराना जो है हर नागरिक का मौलिक अधिकार है निजी भवन के ऊपर। भारतीय संविधान में संशोधन करके शिक्षा का अधिकार कब जोड़ा गया था? तो एक अप्रैल 2010 को शिक्षा का अधिकार जोड़ा गया था। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि निम्न में से कौन सा एक मानव अधिकार भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक अधिकार भी है? तो देखिए जब मैं इस क्वेश्चन को डिटेल कराऊंगा तो फिर मैं इसका आपको आंसर बताऊंगा। अभी जो है इसको डाउट के तरह छोड़ दीजिए।
इसके अंदर जो है ए और सी जो है ना, ए और सी ये दोनों सही हैं, ए और सी जो है ये दोनों सही हैं, इसीलिए इसको थोड़ा सा डाउट पे छोड़ दीजिए। देखिए यहाँ पे ए और सी जो है यहाँ पे दोनों सही हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के भाग चार में दिए गए निर्देशित सिद्धांतों में निम्न में से कौन सा या सूचीबद्ध है? तो देखिए यहाँ पे सामान्य कार्य के लिए सामान्य वेतन, समान नागरिक संहिता, छोटे परिवार का मानदंड, प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा, ये जो होगा इसका एक और दो हो जाएगा। यानी आपको सामान्य कार्य के लिए सामान्य वेतन और सामान्य नागरिक संहिता। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्य किस संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था? तो मौलिक कर्तव्य जो है ये बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था। भारत के राष्ट्रपति अपनी शक्तियों का प्रयोग करते हैं तो ये सीधे अथवा अपने अधीनस्थ अधिकारियों के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, यदि राष्ट्रपति एवं उपराष्ट्रपति का पद खाली हो तो भारत के राष्ट्रपति के पद पर कौन होता है? तो ये भारत का जो मुख्य न्यायाधीश होते हैं वो भारत के राष्ट्रपति होते हैं। यदि सॉरी श्रीमती प्रतिभा पाटिल का भारतीय गणतंत्र के राष्ट्रपति के रूप में क्रम क्या है? तो देखिए यहाँ पे प्रतिभा पाटिल के बारे में पूछ रहा है, तो राष्ट्रपति के रूप में इनका क्रम जो था ये बारहवां क्रम था। और अभी जो है द्रौपदी मुर्मू है, इनका द्रौपदी मुर्मू है, इनका जो है राष्ट्रपति के रूप में इनका पंद्रहवां क्रम है। और अगर हम लोग रा, रामनाथ कोविंद की अगर हम लोग बात करते हैं तो इनका जो था चौदहवां कार्यकाल था राष्ट्रपति के रूप में। ये अगला क्वेश्चन है, एक विधेयक जो संसद में प्रस्तुत किया जाता है और कौन सी क्रिया के बाद अधिनियम बन जाता है, तो वो है जब राष्ट्रपति अपनी सहमति दे देते हैं। अगला क्वेश्चन है, श्री मोहम्मद हमीद अंसारी का भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में क्रमांक है। तो श्री मोहम्मद हमीद अंसारी का जो भारत के उपराष्ट्रपति के रूप में जो क्रमांक है वो है बारहवां। अगर हम लोग यहीं पे बात कर लेते हैं एम वेंकैया नायडू जी का, तो इनका जो है तेरहवां है उपराष्ट्रपति के रूप में। और यहीं पे अगर हम लोग धनखड़ जी की बात कर लेते हैं तो इनका जो है ये चौदहवां हो जाएगा, चौदहवां इनका कार्यकाल हो जाएगा, जो अभी हमारे नए उपराष्ट्रपति बने हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सुरक्षा समिति का प्रधान कौन होता है? तो ये होता है हमारे प्रधानमंत्री। राष्ट्रीय सुरक्षा समिति का जो प्रधान होता है ये हमारे प्रधानमंत्री होते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारत सरकार का कौन सा अधिकारी सदस्य न होते हुए भी भारतीय संस, भारतीय संसद की कार्यवाही में भाग लेने का अधिकार रखता है? तो ये है अटॉर्नी जनरल। अगला क्वेश्चन है, एक गैर सदस्य के रूप में संसद के किसी एक सदन की कार्यवाही में भाग ले सकता है, तो ये कौन भाग ले सकता है? तो ये है महान्यायवादी। एक एमपी की सीट को रिक्त घोषित किया जा सकता है यदि वह सदन में लगातार दो माह की अवधि के लिए अनुपस्थिति रहता है, तो दो माह की अवधि इसका आंसर हो जाएगा। राज्यसभा में होते हैं, राज्यसभा में क्या होते हैं? 250 सदस्य होते हैं, जिनमें से 12 सदस्य राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, हमारे संविधान के अनुसार राज्यसभा का कार्यकाल, राज्यसभा का कार्यकाल जो है ये समाप्त होने का विषय नहीं है। राज्यसभा का जो कार्यकाल है ये कभी समाप्त नहीं होता है। किस सभा का अध्यक्ष उसका सदस्य नहीं होता है? तो राज्यसभा है, राज्यसभा का अध्यक्ष जो है उसका सदस्य नहीं होता है। राज्यसभा का पादन अध्यक्ष कौन होता है? तो उपराष्ट्रपति इसके पादन अध्यक्ष होते हैं। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? यहाँ पे हमको सही नहीं है के बारे में चुनना है। तो देखिए, धन विधेयक की शुरुआत जो है राज्यसभा में होती है, ये बात गलत है। धन विधेयक की शुरुआत जो है ये हमेशा लोकसभा से होती है और धन संपत्ति के मामले में जो है राज्यसभा शक्तिहीन है, ये बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, धन विधेयक पेश किया जा सकता है तो केवल लोकसभा में। धन विधेयक जो है केवल लोकसभा में पेश किया जा सकता है। लेखानुदान बना है, लेखानुदान बना है किससे बना है? तो बजट पारित लंबित होने के कारण निधि आवंटन हेतु लेखानुदान बना है। अगला क्वेश्चन है, लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करती है, तो ये किसको प्रस्तुत करती है? तो लोकसभा के स्पीकर को। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित कथनों में से कौन एक सही नहीं है के बारे में बात कर रहा है? तो देखिए यहाँ पे जो है सर्वोच्च न्यायालय कोर्ट मार्शल को छोड़कर अन्य किसी भी उच्च न्यायालय अदालतों की सुनवाई कर सकता है। देखिए सर्वोच्च न्यायालय जो है हमारा, वो भारत के अंदर जितने भी तरह के मामले हैं सबकी सुनवाई कर सकता है, मतलब ए टू जेड मामले का, चाहे वो कोर्ट मार्शल हो या कोई भी हो, किसी भी चीज की सुनवाई कर सकता है वह। राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष या संवैधानिक प्रमुख कौन होता है? यहाँ पे पूछ रहा है राज्य सरकार के बारे में पूछ रहा है, तो ये होते हैं राज्यपाल। अगला क्वेश्चन है, एक उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्याग पत्र संबोधित करता है किसको? तो राष्ट्रपति को। अगला क्वेश्चन है, भारत में मोबाइल कोर्ट, मोबाइल कोर्ट इसका मानस पुत्र है तो एपीजे अब्दुल कलाम। एपीजे अब्दुल कलाम का ड्रीम था कि भारत के अंदर मोबाइल कोर्ट होना चाहिए। किस अनुच्छेद के अनुसार भारत के राष्ट्रपति के द्वारा राष्ट्र, राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है, तो किस क्वेश्चन के अंदर कह रहा है कि किस आर्टिकल के द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है, तो आर्टिकल जो है 352 के मत, मतलब अनुच्छेद 352 के द्वारा जो है राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जा सकती है। केंद्र और राज्य की व्यवस्थापिकाओं के लिए मतदान की न्यूनतम उम्र 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की की गई थी, कब किया गया था? तो यह किया गया था इकसठवां संविधान संशोधन 1989 से। अगला क्वेश्चन है, आम चुनावों में मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी, कब? तो इकसठवां संविधान संशोधन के द्वारा। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में मान्य सरकारी भाषाओं की संख्या कितनी है? तो ये क्वेश्चन जो है थोड़ा सा डाउटफुल है, डाउटफुल नहीं है, मतलब इस टाइम के हिसाब से ये सही है, और उस समय जो होता है आंसर था 18, लेकिन अभी जो है ये संविधान संशोधन के बाद जो है ये 22 भाषा हो गई हुई है, तो आप इसको 22 को याद रखिएगा। सीडीपी और एनईएस के पूर्ण गठन के लिए 1957 में एनडीसी द्वारा स्थापित समिति का नाम बताइए जिसने ग्रामीण स्थानीय सरकार की त्रिस्तरीय प्रणाली का सुझाव दिया था, तो ये है बलवंत राय मेहता समिति। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित विशेषताओं में से केंद्रीय शासन व्यवस्था के लिए कौन सही नहीं है? तो ये है बड़े देश के लिए आदर्श। अगला क्वेश्चन है, विकेंद्रीकरण प्रणाली की सिफारिश किसने की थी? तो ये किया था बलवंत राय मेहता ने। अगला क्वेश्चन है, अशोक मेहता समिति ने निम्नलिखित की सिफारिश की थी, तो ये क्या था पंचायती राज की द्विस्तरीय सरकार। अगला क्वेश्चन है, ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति है, ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति प्रशासनिक पदाधिकारी है। भारत में ब्लॉक स्तर पर बनी पंचायत समिति केवल केवल प्रशासनिक प्राधिकारी है। अगला क्वेश्चन है, 14 अगस्त 2007 को संसद के द्वारा संविधान संशोधन में संशोधन के उपरांत अब अनुसूचित जाति की सूची में जातियों की संख्या कितनी हो गई है? तो देखिए उस टाइम के हिसाब से 1206 अनुसूचित जाति अनुसूचित जातियों की संख्या हो गई थी, तो इसके हो जाएंगे 1206। निम्न में से कौन संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य नहीं है? तो देखिए अस्थायी सदस्य की बात कर रहा है तो जर्मनी जो है अस्थायी सदस्य नहीं है। एमनेस्टी इंटरनेशनल एक संगठन है जो जुड़ा हुआ है, तो एमनेस्टी इंटरनेशनल जो है मानव अधिकारों के संरक्षण से जुड़ा हुआ है।
चीन की समाचार एजेंसी का क्या नाम है? तो चीन की समाचार एजेंसी का नाम है न्यू चाइना न्यूज एजेंसी। किस देश की सरकारी रिपोर्ट को येलो बुक कहा जाता है? तो येलो बुक कहा जाता है फ्रांस के सरकारी रिपोर्ट को। भारत के प्रथम विधि विश्वविद्यालय की स्थापना अगस्त उन्नीस सौ सतासी में कहाँ किया गया था? तो ये बेंगलुरु के अंदर किया गया था अगस्त उन्नीस सौ सतासी में। सीमा सुरक्षा बल की स्थापना कब की गई? तो सीमा सुरक्षा बल की स्थापना 1965 में किया गया था। 1 दिसंबर 1965 को बीएसएफ की स्थापना किया गया था। भारतीय संविधान को संविधान संशोधन द्वारा अंगीकृत किया गया। कब अंगीकृत किया गया था? तो 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान दिवस मनाया जाता है, तो यह मनाया जाता है 26 नवंबर को। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान को अपनाया गया था, तो यह कहां से अपनाया गया था? तो संविधान सभा के द्वारा अपनाया गया था भारतीय संविधान को। भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में निम्नलिखित में से कौन सा क्रम जो है ये सही है? तो देखिए, सार्वभौम सत्ता संपन्न, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, जनवादी और गणतंत्र, ये जो है ये सही क्रम है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? तो ये घोषित किया गया है एक सार्वभौम समाजवादी धर्मनिरपेक्ष प्रजातांत्रिक गणतंत्र के रूप में। भारत में लौकिक सार्वभौमिकता है क्योंकि संविधान की प्रस्तावना आरंभ होती है किससे? तो हम भारत के लोग शब्द से। भारत में प्रजातंत्र इस तथ्य पर आधारित है कि जनता को सरकार को चुनने का तथा बदलने का अधिकार प्राप्त है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि भारतीय संविधान की प्रकृति क्या है? तो भारतीय संविधान की जो प्रकृति है, प्रकृति में संघीय किंतु भावना में एकात्मक है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची का संबंध है, तो भारतीय संविधान के दसवीं अनुसूची का संबंध जो है ये दल बदल विरोधी कानून से है। भूमि सुधार डॉट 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 के विषय के अंतर्गत आता है, तो भूमि सुधार जो है ये राज्य सूची के अंतर्गत आता है। भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती है, तो देखिए भारतीय नागरिकता आप प्राप्त किससे कर सकते हैं? अगर आपका जन्म होगा भारत में तो आपको भारतीय नागरिकता मिल जाएगा, अगर आप भारत के ही हैं तो भारतीय नागरिकता आपको ऑलरेडी मिल जाएगा। किसी भूभाग में सम्मिलन द्वारा आप नागरिकता प्राप्त कर सकते हैं, लेकिन बैंक में रुपया जमा करके आप नागरिकता प्राप्त नहीं कर सकते हैं।
अगला क्वेश्चन है, नागरिकता संशोधन कानून कब पारित हुआ था? तो नागरिकता संशोधन कानून जो है ये 11 दिसंबर 2019 को पारित हुआ था। अगला क्वेश्चन है, विधि का नियम या कानून का अधिराज्य का मतलब क्या है? तो इसका मतलब है सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक न्यायतंत्र। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति दी गई है? तो ये दिया गया है सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय को। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं? तो ये जो है आर्टिकल 12 से आर्टिकल 35 के बीच में। भारतीय संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? तो आर्टिकल जो है 19 जो है ये प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सा मूलभूत अधिकार नहीं है? तो मूलभूत अधिकार जो है संपत्ति का अधिकार मूलभूत अधिकार नहीं है, और संपत्ति का अधिकार जो है केवल विधिक या कानूनी अधिकार बना दिया गया है इसको। निम्नलिखित संवैधानिक उपचारों में से किसे पोस्टमार्टम भी कहा जा, जाता है? तो पोस्टमार्टम जो है ये अधिकार परीक्षा को, देखिए पांच रीट होते हैं और इसी में से एक रीट है अधिकार परीक्षा, इसको जो है पोस्टमार्टम भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, एक कल्याणकारी राज्य का आदर्श वर्णित है। तो एक कल्याणकारी राज्य का आदर्श जो है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में वर्णित है। भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? तो पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था जो है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत के अंदर की गई है। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत किस प्रकार मौलिक अधिकारों से भिन्न है? तो ये है नीति निर्देशक सिद्धांत परिवर्तनीय है, जबकि मौलिक अधिकार जो है ये परिवर्तनीय, सॉरी नीति निर्देशक का सिद्धांत जो है परिवर्तनीय नहीं है, और जबकि मौलिक अधिकार जो है ये परिवर्तनीय है। अगला क्वेश्चन है, मौलिक कर्तव्य को निर्धारित किया गया है। मौलिक कर्तव्य को बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा निर्धारित किया गया है। बयालीसवें संविधान संशोधन के 10 आचार आदेशों को किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है मौलिक कर्तव्य। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत में मौलिक कर्तव्य कौन सा है? तो मौलिक कर्तव्य जो है ये है हमारी मिलीजुली संस्कृति की समृद्ध विरासत को संरक्षित करना, ये हमारा मौलिक कर्तव्य है। राष्ट्रपति, राष्ट्रपति जो है ये संसद का हिस्सा होता है। अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। तो भारत में जो है देखिए ये ये क्वेश्चन जब मैं डिटेल आपके साथ डिस्कशन करूंगा तो फिर मैं आपको बताऊंगा। वैसे मैं आपको बता दूं कि भारत के अंदर जो है राष्ट्रपति का चुनाव जो है ये एकल हस्तांतरित मत प्रणाली के द्वारा भी किया जाता है और अनुपातिक मत प्रणाली के द्वारा भी किया जाता है। तो इसके बी और सी दोनों इसके आंसर हो जाएंगे, विकल्प बी और सी दोनों इसमें सही है।
अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि अगर भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में कोई विवाद है तो उस विवाद को सौंपा जा सकता है। कहाँ सौंपा जा सकता है? तो सर्वोच्च न्यायालय को। अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है तो किसके तहत? संसद के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, भारत के कार्यपालिका अध्यक्ष यानी एग्जीक्यूटिव हेड कौन होता है? तो एग्जीक्यूटिव हेड जो है ये राष्ट्रपति होते हैं। केंद्र सरकार के उच्चतम नागरिक सेवा अधिकारी कौन है? तो ये है मंत्रिमंडलीय सचिव। भारतीय संविधान में केंद्रीय सरकार की अधिशासी शक्तियों को किसमें निहित किया गया है? तो ये निहित किया गया है भारत के राष्ट्रपति। राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर सकता है, ये कब करेगा? तो ये करेगा ऊपर वर्णित सभी कारणों के आधार पर, जैसे हथियारबंद विद्रोह के आधार पर, बाह्य आक्रमण के आधार पर और युद्ध के आधार पर। अगला क्वेश्चन है, प्रायः किसकी सलाह पर राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है? तो ये गवर्नर के सलाह पे राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाता है। भारतीय संविधान भारत के राष्ट्रपति को अधिकार नहीं देता है, तो किसका अधिकार नहीं देता है? तो राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति करने का अधिकार नहीं देता है, बाकी इन सबों का अधिकार जो है देता है। अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार नहीं प्राप्त है कि वह वह सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए। अगला क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे, तो ये कहाँ से थे? तो ये बिहार से थे। अगला क्वेश्चन से कह रहा है कि कौन सा कथन जो है असत्य है। यहाँ पे सत्य की बात नहीं कर रहा है, असत्य की बात कर रहा है। तो उपराष्ट्रपति का चुनाव भारत का राष्ट्रपति करता है, ये बात जो है असत्य है। राज्यसभा का सभापति कौन है? तो राज्यसभा का जो सभापति है ये उपराष्ट्रपति होते हैं। भारत का प्रधानमंत्री मुख्य है, भारत के जो प्रधानमंत्री हैं ये केंद्रीय सरकार का मुख्य है। अगला क्वेश्चन है, संघीय मंत्रिपरिषद के मंत्री उत्तरदायित्व होते हैं, तो ये उत्तरदायित्व होते हैं केवल लोकसभा के प्रति। मंत्रिपरिषद उत्तरदायित्व होती है, तो मंत्रिपरिषद जो है ये उत्तरदायित्व होती है लोकसभा के प्रति उत्तरदायित्व होती है। तो देखिए इसमें भी है, अगर सामूहिक रूप से है तो ये लोकसभा के प्रति उत्तरदायित्व होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं लोकसभा यहाँ पे नहीं दिया है, तो यहाँ पे संसद के प्रति अगर हम लोग अगर जाना चाहें तो संसद के प्रति जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय राजनीति भारतीय राजनीति व्यवस्था में कार्यपालिका डॉट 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 के अधीन रहकर कार्य करता है, तो कार्यपालिका जो है ये विधायिका के अंदर रहकर कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है, सरकार की संसदीय व्यवस्था के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य सही है? तो ये जो है।
इस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। देखिए यहाँ पे कह रहा है कि राष्ट्रपति जो है न्यायपालिका के प्रति जवाबदेह है, तो ये बिल्कुल गलत है। न्याय राष्ट्रपति जो है, राष्ट्रपति न्यायपालिका के प्रति जवाबदेह नहीं होता है, तो यहाँ पे नहीं होता है, तो अगर होता तो ये सही होता, तो ये बिल्कुल गलत है। दूसरा पॉइंट इसके अंदर क्या कह रहा है कि संसदात्मक शासन व्यवस्था जो है इसमें कार्यपालिका जो होता है, कार्यपालिका विधायिका के द्वारा नियंत्रित होता है। तो कार्यपालिका जो है यहाँ पे देखिए है ना, विधायिका जो है न्यायपालिका के प्रति जवाबदेह है, विधायिका जो है कार्यपालिका के प्रति जवाबदेह है, ये सब गलत है। तो इसीलिए इसका ऑप्शन हो जाएगा ये। जब मैं इसका डिटेल कराऊंगा आपके साथ तो फिर मैं इसको अच्छी तरह से समझाऊंगा आपको। भारत का प्रधानमंत्री किसके प्रति जवाबदेह है? तो भारत के प्रधानमंत्री जो है ये लोकसभा के प्रति जवाबदेह है। संविधान में मंत्रिमंडल शब्द एक बार ही प्रयोग हुआ है और वह कब हुआ है? तो ये आर्टिकल 52 के अंदर, सॉरी 352 के अंदर इसका प्रयोग किया गया है। भारत सरकार को कानूनी विषय पर कौन परामर्श देता है? तो ये है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। अगला क्वेश्चन है, भारत का महान्यायवादी किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? तो ये नियुक्त किया जाता है भारत के राष्ट्रपति के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, कानूनी विषय पर राज्य सरकार को कौन परामर्श देता है? तो देखिए यहाँ पे राज्य सरकार की बात कर रहा है, अगर केंद्र सरकार होता तो अटॉर्नी जनरल हो जाता, लेकिन राज्य सरकार की बात कर रहा है तो ये हो जाएगा एडवोकेट जनरल। अगला क्वेश्चन है, आजादी के बाद भाषा के आधार पर भारत के राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष हुआ था? तो 1956 में। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा का नेता कौन है? तो लोकसभा का नेता जो है ये प्रधानमंत्री होता है। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा के लिए चुनाव में निर्वाचित होने के लिए किस किसी व्यक्ति के लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या है? तो न्यूनतम आयु सीमा जो है 25 साल है। लोकसभा सदस्य चुने जाने के लिए एक व्यक्ति को किस आयु से कम का नहीं होना चाहिए? तो ये 25 वर्ष। अगला क्वेश्चन है, संसद सदस्य बनने हेतु न्यूनतम उम्र क्या है? तो संसद संसद सदस्य बनने हेतु न्यूनतम उम्र जो है आपको 25 साल होना चाहिए। लोकसभा चुनाव का कोई प्रत्याशी अपनी जमानत खो देता है यदि उसे प्राप्त न हो सके, तो देखिए वैध मत इसके अंदर जो है वैध मतों का एक बटे छह भाग अगर वो नहीं प्राप्त करता है तो वो अपनी जमानत खो देता है, तो इसमें हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन जो है सन 1971 की जनगणना पर आधारित है। यह निर्धारण किस वर्ष तथा यथावत रहेगा? तो ये जो है ये 2026 तक जो है यथावत रहेगा। वर्तमान लोकसभा में राज्यों प्रत्येक राज्य के लिए स्थानों का आवंटन आधारित है, तो ये है 1971 के जनगणना पर आधारित है। निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किसकी राज्य विधानसभा में सदस्यों की संख्या अधिक है? तो ये है हिमाचल प्रदेश।
अगला क्वेश्चन है, लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय में समुदाय से सदस्य मनोनीत करने की शक्तियां किसके पास है? तो देखिए ये जो है इस बार समाप्त कर दिया गया है और इसको आप याद कर लीजिए कि एक सौ एक सौ चारवें संविधान संशोधन अधिनियम 2019 के द्वारा अब इसे निष्प्रभावी बना दिया गया है। यानी जो पहले लोकसभा के अंदर जो होता था क्या कि आंग्ला भारतीय समुदाय के जो सदस्य को मनोनीत किया जाता था राष्ट्रपति के द्वारा, तो ये जो है ये अधिकार खत्म कर दिया गया है और उस टाइम पे जो है राष्ट्रपति जो है अधिकतम दो सदस्य को मनोनीत करता था लोकसभा के अंदर। तो इसको जो है 104 संविधान संशोधन अधिनियम 2019 के द्वारा इसे समाप्त कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा में अनुसूचित जातियों का आरक्षण का प्रावधान किया गया था? तो ये किया गया था आर्टिकल 330 के तहत। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा को कार्यकाल पूरा होने से पहले भंग किया जा सकता है कब? जब प्रधानमंत्री की सिफारिश पर राष्ट्रपति के द्वारा। लोकसभा को उसके कार्यकाल की समाप्ति के पूर्व ही भंग किया जा सकता है, ये राष्ट्रपति के द्वारा मंत्रिपरिषद की सलाह पर। लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए जाते हैं? तो देखिए लोकसभा के जो होते हैं साल में कम से कम दो सत्र तो बुलाना अनिवार्य है, वैसे मैक्सिमम तीन सत्र होते हैं। कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? तो ये राज्य है उत्तर प्रदेश, 80 प्रतिनिधि को भेजता है। जहां तक लोकसभा में प्रतिनिधित्व का प्रश्न है, कौन से राज्य दूसरे और तीसरे दर्ज पर है? तो ये है बिहार और महाराष्ट्र। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा का पहला आम चुनाव कब हुआ था? तो ये हुआ था 1952 में। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा में राज्यों की प्रतिनिधित्व निम्नांकित में से किस आधार पर दिया जाता है? तो ये है उनकी जनसंख्या के अनुपात के स्थान पर। राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं तो ये छह वर्ष के लिए चुने जाते हैं। राज्यसभा को अस्थायी सदन कहते हैं क्योंकि इसे विघटित नहीं किया जा सकता है। राज्यसभा को भंग करने का अधिकार किसे प्राप्त है? उपरोक्त में से कोई नहीं होगा इसका, क्योंकि ये भंग ही नहीं होता है। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा को कितने व्यक्ति मनोनीत किए जाते हैं? तो ये किए जाते हैं बारह व्यक्ति। अगला क्वेश्चन है, राज्यसभा के चेयरमैन हैं तो ये हैं भारत के उपराष्ट्रपति। लोकसभा के स्पीकर का निर्वाचन होता है, ये लोकसभा के सभी सदस्यों के द्वारा। लोकसभा के वर्तमान उपाध्यक्ष हैं, तो लोकसभा के जो अगर हम लोग बात करते हैं वर्तमान की, तो देखिए यहाँ पे जो है 2019 से 2019 से जो है ये उपाध्यक्ष का जो पद है ये खाली है। तो अगर आपसे पूछ दे कि वर्तमान में लोकसभा का उपाध्यक्ष कौन है, तो आप वहाँ पे सीट जो है वैकेंट है, ये सीट जो है खाली है अभी तक, है ना। 2019 से लेकर अब तक जो है ये सीट खाली है। और अगर हमसे पूछ दे कि पहला जो है उपाध्यक्ष कौन था, तो ये थे M A Ayyangar ji, M A Ayyangar ji थे, जो हमारा 1952 से लेकर और 1956 तक इनका कार्यकाल था। तो पहला जो है एम ए अयंगर जी थे और अभी जो है 2019 से लेकर और 2022 तक, यानी अभी तक तो ये सीट खाली है, अब आगे की बात नहीं। चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ हम लोग देखते हैं। संसद के दो सत्रों के बीच अधिकाधिक अंतराल होना चाहिए। तो संसद के जो है दो सत्रों के बीच का अधिकाधिक अंतराल जो होता है ये छह महीने का होता है। अगला क्वेश्चन है, राजनीतिक शब्दावली में शून्यकाल का अर्थ क्या है? देखिए ये शून्यकाल जो है ये काफ़ी एग्जाम्स में पूछा जाता है और इसमें जो है आ, हम आपको जब इसका डिटेल कराएंगे तो फिर मैं आपको इसके बारे में बताएंगे। भारतीय प्रशासन में विभाजन प्रणाली किससे संबंधित है? तो विभाजन प्रणाली जो है ये नीति और कार्यान्वयन से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय समिति कार्यपालिका को नियम नियम बनाने के लिए प्रत्यायोजित शक्ति से संबंधित है? तो ये है अधि अधीनस्थ विधान पर समिति। अगला क्वेश्चन है, आम आदमी पार्टी जो है, आम आदमी पार्टी क्या है? देखिए अब अब तो आम आदमी पार्टी जो है ये बन चुका है क्योंकि दो स्टेट में इसकी सरकार है, तो इसका जो है ये अब सही माना जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि संसद के दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन आयोजित होता है। तो संसद के दोनों सदनों का जो संयुक्त अधिवेशन जो है ये आयोजित होता है, तो इसमें जो है कह रहा है कि अपना उत्तर चुनिए, तो ये हो जाएगा केवल चार। ठीक है, तो एक ऐसे विधेयक पर विचार करने और उसे पारित करने के लिए जिस पर दोनों सदन में मतभेद हो। भारतीय राजनीति व्यवस्था में इनमें से कौन सर्वोच्च है? तो ये है संविधान। अगला क्वेश्चन है, दिल्ली है, दिल्ली क्या है? एक केंद्र शासित प्रदेश है। सिक्किम भारत का एक राज्य बनाया गया था, तो सिक्किम जो है ये भारत का पैंतीसवें संशोधन के अंतर्गत एक राज्य बनाया गया था। पैंतीसवां संविधान संशोधन 1974 के द्वारा सिक्किम को एक राज्य बनाया गया था और ये जो है बाईसवां राज्य था, इसको भी आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, बिहार को काटकर एक पृथक वनांचल राज्य का बनना संभव है। तो ये जो है यहाँ पे कह रहा है कि इनमें से कोई नहीं होगा इसका आंसर। क्यों नहीं होगा? क्योंकि जब <clears throat> बिहार को काटकर एक पृथक वनांचल राज्य बनता है तो ये संसद बनाता है, और यहाँ पे राज्य विधानसभा की बात करता है तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा, राज्यपाल के द्वारा तो ये तो बिल्कुल भी नहीं होगा, और संवैधानिक औपचारिक को समाप्त करके, तो संविधान को समाप्त करके कैसे बना सकते हैं, तो ये भी बिल्कुल नहीं होगा, यानी इनमें से कोई नहीं होगा। संविधान समीक्षा आयोग जिसे फरवरी 2000 पता नहीं चल रहा है ईयर में गठित किया गया, इसके अध्यक्ष कौन थे? यहाँ पे 2000 होगा। तो ये जो इसके अध्यक्ष थे ये थे एम एन वेंकटचलैया। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी, तो भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना जो है भारतीय संविधान के द्वारा हुआ था। भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्वीकृति क्षमता क्या है? तो ये स्वीकृति क्षमता जो है अभी तक तो तैंतीस है। मुख्य जो हमारा मुख्य न्यायमूर्ति है ना, मतलब सीजेआई है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो है, उसके अतिरिक्त जो है तैंतीस है, तो इसमें कोई ऑप्शन नहीं है, आप देख सकते हैं यहाँ पे, और टोटल मिलाते तो चौंतीस हो जाएगा। भारतीय सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की नियुक्ति कौन करता है? तो ये करता है राष्ट्रपति। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या की वृद्धि करने की शक्ति किनके पास है? तो ये है संसद के पास। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की उम्र क्या है? तो ये है पैंसठ वर्ष। सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपने पद से त्याग पत्र किसको लिखकर दे सकता है? तो यह है राष्ट्रपति को। न्यायिक पुनर्विलोकन का अर्थ यह है कि सर्वोच्च न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय जो है किसी भी राज्य के कानून को अवैध घोषित कर सकता है। भारत में न्यायिक प्रणाली किस पर आधारित है? तो न्यायिक प्रणाली जो है, देखिए ये जो क्वेश्चंस है, भारत का जो न्यायिक प्रणाली है ये हमारा संविधान के ऊपर आधारित है, कानून द्वारा पर, कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया और परंपरा पर भी आधारित है। तो नियम और कानून से उचित प्रक्रिया, सॉरी ये होगा और परंपरा होगा, तो ये सब हो जाएंगे इसके, इसीलिए इसके आंसर हो जाएंगे ई। राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्ष यानी संवैधानिक प्रमुख कौन होता है राज्य सरकार का? तो राज्यपाल होता है। किसी राज्य का राज्यपाल नियुक्त किया जाता है तो ये राष्ट्रपति के द्वारा। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय संविधान के अनुसार राज्यों की विधायिका में सम्मिलित है, तो राज्यों के विधायिका में जो है ये राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद, ये पे जहाँ पे अस्तित्व है इसका, ये सम्मिलित है, तो इसके हो जाएंगे डी। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि उत्तर प्रदेश के राज्यपाल ने विधानसभा के सत्र के आयोजन के लिए इसके अध्यक्ष को निर्देश किया, ऐसा करने में वे उन अधिकारों का उपयोग कर रहे थे जो उनके पद में निहित था, तो ये है आर्टिकल 175(2 के द्वारा।
भारत के राज्य विधान पालिकाओं यानी स्टेट लेजिस्लेटिव का उच्च सदन कौन सा है? तो ये है विधान पालिका परिषद। अगला क्वेश्चन है कि राज्य विधान परिषद के सदस्य निम्नलिखित में से किस श्रेणी से नहीं चुने जाते हैं? तो ये जो है उद्योगपति से नहीं चुने जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसी राज्य के विधान परिषद की संरचना अथवा विघटन किया जा सकता है? तो ये किया जा सकता है केंद्रीय संसद के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित राज्यों में कहाँ विधान परिषद है? तो देखिए ये जो विधान परिषद है ये कहाँ कहाँ है, आप यहाँ पे देख लीजिए। वर्तमान में ये बिहार के अंदर है, महाराष्ट्र के अंदर है, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के अंदर जो है विधान परिषद है और टोटल जो है छह राज्यों में है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि भारतीय संविधान के निम्नांकित अनुच्छेदों में से कौन राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचन का प्रावधान प्रस्तुत करता है? तो ये आर्टिकल 170। यदि किसी राज्य की विधानसभा का अध्यक्ष या स्पीकर पद त्यागना चाहे तो उसे अपना त्याग पत्र देना चाहिए किसको? तो ये देता है उपाध्यक्ष को। किसी उच्च सदन ने यह फैसला दिया है कि एक ही बार में तीन बार तलाक कहने से तलाक होना गैरकानूनी है, तो ये इलाहाबाद हाईकोर्ट ने दिया था। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित उच्च न्यायालयों में से कौन से एक से अधिक राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के लिए है? तो ये है, देखिए इसका आंसर सी और डी दोनों हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, बाबरी मस्जिद और राम जन्मभूमि का विवाद जो इलाहाबाद उच्च न्यायालय यानी लखनऊ न्यायपीठ का जो उच्च न्यायालय है के समक्ष का प्रकार है, जो इलाहाबाद उच्च न्यायालय का जो न्याय लखनऊ न्यायपीठ है ना, उसके समक्ष की बात है। तो ये जो है ये टाइटल सूट्स है यानी स्वत्वाधिकार मुकदमा है। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारतीय निर्वाचन आयोग की स्थापना से संबंधित है? तो ये है आर्टिकल 324। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद जो है भारतीय संविधान के संघीय संसद या फिर राज्य विधानपालिकाओं के द्वारा बनाए गए नियम कानून को पर प्राथमिकता प्रदान करता है? तो ये है 13। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में है? तो ये विषय है शिक्षा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्त आयोग का गठन का प्रावधान है? तो यह है आर्टिकल 280। अगला क्वेश्चन है, भारत में संघीय वित्त आयोग संबंध रखता है? तो यह है राज्यों और केंद्र के बीच वित्त से। योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो योजना आयोग की स्थापना जो है 15 मार्च 1950 को हुआ था। उस राजनीतिक दल का नाम बताइए जो मिलीजुली केंद्रीय सरकार का हिस्सा नहीं है लेकिन जिसका सदस्य तेरहवीं लोकसभा का स्पीकर चुना गया था। देखिए ये क्वेश्चन जो है आउट ऑफ डेटेड है, तो इसका आप देख लीजिएगा। और वैसे इसका आंसर जो होगा तेलुगु देशम पार्टी होगा। भारत के विभिन्न राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय या क्षेत्रीय दल का दर्जा देने का अधिकार किसको है? तो ये है चुनाव आयोग को। भारत के राजनीतिक दलों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो ये विचार हम लोग करते हैं, इसके अंदर जो होगा एक दो तीन चार, ये कह रहा है कि कौन सा सही है, तो एक दो तीन चार ये सारा का सारा सही है। देखिए जनप्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन राजनीतिक दलों के पंजीकरण का प्रावधान करता है, तो ये बिल्कुल सही है। राजनीतिक दलों का पंजीकरण जो है निर्वाचन आयोग करता है, तो ये भी बिल्कुल सही है। और राष्ट्रीय स्तर पर राजनीतिक दल वह है जिसे चार या अधिक राज्यों में मान्यता प्राप्त है, तो ये भी बिल्कुल सही है। उन्नीस सौ निन्यानवे के आम चुनावों में निर्वाचन आयोग द्वारा मान्यता प्राप्त छह राष्ट्रीय और अड़तालीस राज्य स्तरीय दल थे, तो ये उस समय के हिसाब से बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस वर्ष सरकारिया आयोग जिसे केंद्र राज्य संबंध में परिवर्तन संस्तुति का अधिकार दिया गया था ने अपना प्रतिवेदन जमा किया था? तो ये क्या था 1987 में। अगला क्वेश्चन है, पंचायत के चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है? तो ये लिया जाता है राज्य सरकार के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज का विषय क्या है? तो ये विषय है राज्य की सूची पर। अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज संस्थाओं को 29 कार्यों की सूची किस अनुच्छेद के तहत दी गई है? तो ये है आर्टिकल 243 जी के तहत। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में शामिल नहीं है? तो ये है ग्रामीण खेल। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका निर्माण पंचायती राज व्यवस्था के तहत हुआ है? तो ये है ग्राम पंचायत। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा आर्टिकल जो है राज्य की सरकारों को ग्राम पंचायतों को संगठित करने का निर्देश देता है? तो ये है आर्टिकल 40। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अनुच्छेद पंचायत के गठन के लिए राज्य सरकारों को निर्देश देता है? तो ये है आर्टिकल 40। अगला क्वेश्चन है, सरकार की पंचायती राज प्रणाली की प्रमुख विशेषता क्या है? तो ये है इनमें से सभी, ये सभी जो है सरकार की, देखिए ये तीन श्रेणियां होती है सरकार की, ये बिल्कुल सही है। और इसका लक्ष्य है गांव को सामाजिक एवं आर्थिक न्याय प्रदान करना है, तो ये भी बिल्कुल सही है। जिला परिषद में इसके सदस्य के रूप में कुछ संसद होते हैं, तो ये भी बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज की तीन स्तरीय प्रणाली में आते हैं, तो ये आते हैं ग्राम पंचायत, क्षेत्रीय पंचायत समिति और जिला परिषद। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि पंचायती राज का प्रधान लक्ष्य है, तो इसका जो लक्ष्य है ग्रामवासियों को शक्ति का विकेंद्रीकरण। सफलतापूर्वक कार्य हेतु पंचायती राज को पूरे सहयोग की जरूरत पड़ती है।
तो ये पड़ती है स्थानीय जनता की। अगला क्वेश्चन है, भारत में पंचायती राज प्रतिनिधित्व करता है, तो ये ये सभी करते हैं, शक्तियों का विकेंद्रीकरण, लोगों की हिस्सेदारी और सामुदायिक विकास, ये सभी करते हैं। अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज्य को डॉट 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 के अंतर्गत स्वशासन की इकाई के रूप में संगठित किया गया है, तो ये किया गया है भारतीय संविधान के तिहत्तरवें संशोधन के अंतर्गत। जिस समिति की सिफारिश पर भारत में पंचायती राज्य की स्थापना की गई है उसका अध्यक्ष कौन था? तो उसका अध्यक्ष जो है बलवंत राय मेहता है। अगला क्वेश्चन है, भारत में पंचायती राज की अनुशंसा के लिए बनी समिति के अध्यक्ष थे, तो ये है बलवंत राय मेहता समिति। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकेंद्रीकरण का वैशिष्ट्य नहीं है? तो ये जो है स्थानीय समुदायों में आत्मविश्वास को नहीं जगाना, ये गलत बात है। स्थानीय समुदाय में आत्मविश्वास को हमें जगाना चाहिए, बाकी ये सब जो है ये सही है। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि भारत में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम राजस्थान और डॉट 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 में प्रारंभ किया गया था, तो आंध्र प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज सर्वप्रथम परिवर्तित किया गया है, तो ये किया गया है राजस्थान में। निम्नलिखित में से किस कमेटी या फिर आयोग ने न्याय पंचायत बनाने की सिफारिश की है? तो ये है बलवंत, देखिए अशोक राय मेहता कमेटी, सॉरी अशोक मेहता कमेटी होगा यहाँ पे, यहाँ पे बलवंत राय मेहता कमेटी होगा, इसीलिए अशोक राय मेहता कमेटी क्वेश्चन को घुमा दिया है, तो अशोक मेहता कमेटी होगा। निम्नलिखित में से कौन सा कार्य स्थानीय स्वशासन के अधिकार क्षेत्र में नहीं आते हैं? तो ये जो है सरकारी अनुशासन, सॉरी सार्वजनिक अनुशासन का रख रखाव जो है ये अधिकार क्षेत्र में नहीं आता है। पंचायती राज प्रणाली किस सूची में है? तो पंचायती राज प्रणाली जो है ये राज्य सूची के अंतर्गत आता है। किस राज्य और किन राज्यों ने पंचायती राज संस्थाओं में स्त्रियों के 50% आरक्षण को वैध दिया है? तो देखिए अब तो खैर मैक्सिमम राज्य जो है ये 50% आरक्षण उन्होंने दे रखा है। किन राज्य सरकारों ने 2010 तक स्थानीय निकायों में महिलाओं का आरक्षण 50% कर दिया है? तो अभी आपको बताएं कि बहुत सारे राज्य जो हैं ये 50% आरक्षण दे दे रखे हैं। तिहत्तरवें संविधान संशोधन कानून की वैधानिक शुरुआत किस संविधान संशोधन बिल से हुई है? तो ये हुआ है ये चौसठवां संविधान संशोधन बिल के तहत। अगला क्वेश्चन है, किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा पंचायती राज संस्थाओं का संवैधानिक स्तर प्राप्त हुआ था? तो ये है तिहत्तरवां संविधान संशोधन। अगला क्वेश्चन है, संविधान का तिहत्तरवां संशोधन संबंधित है, तो ये है पंचायती राज प्रणाली से। अगला क्वेश्चन है, भारत में इनमें से कौन सा विषय पंचायती राज संस्थाओं की शक्तियों के अंतर्गत नहीं आता है? तो ये आता है न्यायिक पुनर्वीक्षण यानी जुडिशियल रिव्यू। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में संशोधन के लिए विधेयक लाया जा सकता है, तो ये जो है या तो लोकसभा या तो राज्यसभा में। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि भारतीय संविधान के लिए प्रथम संशोधन यानी अमेंडमेंट एक्ट विधेयक लाया गया था, तो ये लाया गया था 1951 में। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम को लघु संविधान कहा गया था, तो ये है बयालीसवां संविधान संशोधन। पिछड़ी जाति आयोग का प्रथम सभापति कौन था, तो पिछड़ी जाति आयोग का जो है प्रथम सभापति काका साहेब कालेल कालेलकर थे। राज्य लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है, तो ये नियुक्त किया जाता है राज्य के राज्यपाल के द्वारा। भारत में मतदान के लिए प्रयोग की जाने वाली मशीन वीवीपैट का संस्करण क्या है, तो वीवीपैट का संस्करण जो है ये एम थ्री है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय भारत के वरीयता क्रम निम्नलिखित में से कौन पहले आता है, तो देखिए ये जो है, देखिए इस क्वेश्चन में हम लोग नहीं डिसाइड कर सकते हैं वरीयता क्रम को, क्योंकि इन तीनों को एक ही साथ रखा जाता है। यूपीएससी के अध्यक्ष हैं, मुख्य चुनाव आयुक्त हैं और नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक हैं। इन तीनों को जो है एक ही साथ रखा जाता है नाइन क के अंदर। और जो ये हमारे उच्चतम न्यायालय के जो मुख्य न्यायाधीश हैं, इनको अपना जो क्षेत्राधिकार होता है इसके अंदर रखा जाता है चौदहवें स्थान पे, इनको चौदहवें स्थान पर रखा जाता है और इनके क्षेत्राधिकार से बाहर इनको सत्रहवें स्थान पर रखा जाता है। तो अगर हम लोग वरीयता क्रम की बात करते हैं तो ये तीनों पहले आएंगे, फिर बाद में ये आएंगे, तो ये इसीलिए इसका उपयुक्त ये ई इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है कि भारतीय संविधान का आर्टिकल 300 किससे संबंधित है, तो ये है मुकदमे तथा कार्यवाही से। आर्टिकल 300 जो है मुकदमे तथा कार्यवाही से संबंधित है। और इसी के साथ जो है ये Polity का 201 क्वेश्चन जो है यहीं पे एंड होता है। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि मैं जो भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड करूं उसका इन्फॉर्मेशन तुरंत आप तक पहुंच जाए। और लाइक का बटन जरूर दबाइएगा। Thank you for watching.